नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently आप सब लोगों ने सुना होगा कि जो बाइडन ने Saudi Arabia और uae के जो लीडर्स हैं इनको कॉल करने की कोशिश करी और इन दोनों लीडर्स ने, मोहम्मद बिन सलमान और uae के लीडर ने कॉल तक पिकअप नहीं करी। और ये देखिए यूएसए के लिए एक बहुत ही ज्यादा मेजर एम्बेरसमेंट है। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है Saudi Arabia UAE leaders decline call with Biden. मैं आप सबसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, आपने ऐसा लास्ट टाइम किस वर्ल्ड लीडर के साथ होते हुए देखा होगा? इमरान खान एक एक्सेप्शन है, मगर वैसे आप अगर देखें तो किसी भी वर्ल्ड लीडर के साथ ऐसा नहीं होता। इंडिया के पीएम किसी को कॉल करते हैं, बातचीत होती है। ये यूएसए के लिए एक बहुत ही एम्बेरसिंग मोमेंट था। और मैं तो खैर यूएस मीडिया को प्रॉपरली फॉलो करता हूँ, जो लोग वहां पे वो बातें करते हैं उसको भी देखता हूँ। मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मैंने जिंदगी में पहली बार देखा कि अमेरिकन मीडिया, अमेरिका की पब्लिक खुद काफी हद तक छोटा अशेम्ड फील कर रहे थे जो बाइडन की हालत को देखते हुए, क्योंकि अमेरिकन भी आज के समय ये बात महसूस कर रहे हैं कि ग्लोबली उनका स्टैचर काफी हद तक कम होता जा रहा है। बहुत से देश अब यूएसए की उस तरीके से नहीं सुनते जैसे एक टाइम पे सुना करते थे। और कई अमेरिकन ये मान रहे हैं कि जो बाइडन की कॉल ना उठाना एक बार को पूरे अमेरिका की बेइज्जती है। वो बहुत ही पर्सनल लेवल पर इस बात को लेकर चल रहे हैं। और इससे पहले भी आप अगर देखो तो मोहम्मद बिन सलमान ओपनली कह चुके हैं, मुझे कोई परवाह नहीं है कि जो बाइडन मेरे बारे में क्या सोचते हैं। इन्होंने हालांकि ये बोला कि यूएसए के साथ हमारा लॉन्ग हिस्टोरिक रिलेशन है, हम यूएसए को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर मानते हैं, मगर ये बात आज के समय क्लियर है कि जो बाइडन की लीडरशिप से जो गल्फ कंट्रीज है, प्राइमरली यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और Saudi Arabia, बिल्कुल भी खुश नहीं है। ना इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका रीजन क्या है, यमन का यहाँ पर क्या एंगल है और क्यों दुनिया भर की stock market agencies, rating agencies ये कह रही है कि कच्चा तेल बहुत ही जल्द कम से कम 200 डॉलर पर बैरल या फिर इवन 240 डॉलर पर बैरल के आसपास जा सकता है। डिस्कस करेंगे ये सब, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। आपने यमन के बारे में काफी बार सुना होगा, ये यहाँ पे देश है यमन। यमन हमेशा से एक सिंगल कंट्री नहीं था। जब यमन दो हिस्सों में बटा हुआ था, एक था नॉर्थ यमन, दूसरा था साउथ यमन। तो आपको ये बताना है कि वो कौन सा साल था जब नॉर्थ यमन और साउथ यमन मिल गए और यमन नाम का एक प्रॉपर कंट्री बन गया। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन 1956, 1967, 1990 या फिर 1995। कमेंट सेक्शन में सब लोग इसका आंसर करो, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ पहली बात तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि जो बाइडन ने Saudi Arabia और uae के लीडर्स को कॉल करी भी क्यों थी। देखिए इसके पीछे रीजन है Ukraine Russia war. Ukraine Russia war के रिस्पॉन्स में जो बाइडन ने रिसेंटली रशियन ऑयल को बैन कर दिया फॉर us. उसके बाद फिर us को फॉलो करते हुए यूनाइटेड किंगडम और बाकी और यूरोपियन कंट्रीज भी हैं, वो कंट्रीज भी कह रही हैं कि बहुत ही जल्द ये रशियन ऑयल, नेचुरल गैस, कोयले को बैन कर देगी। अब जैसे ही रशियन ऑयल बैन हुआ, देखा गया कि इंटरनेशनली कच्चे तेल के जो दाम है ये 120 डॉलर पर बैरल के भी ऊपर उठ गए। जो बाइडन ये सब देख के काफी हद तक पैनिक करके इनको लगा कि इनको हेल्प चाहिए होगी, और हेल्प कैसे चाहिए, इनको लगा कि Saudi Arabia और uae को कॉल करके इंस्ट्रक्शन देता हूं कि अपनी ऑयल की आउटपुट लगातार यहां पे बढ़ाते रहो, इससे तेल के दाम कंट्रोल में आ जाएंगे और दुनिया भर में आज के समय जो बैकलैश फेस कर रहा है यूएसए क्रूड के दाम बढ़ने पर, ये बैकलैश यूएसए को फेस नहीं करनी होगी। अब इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि Saudi Arabia और यूएई जो बाइडन से इतने फ्रस्ट्रेटेड थे कि इनिशियली इन्होंने क्या किया कि प्रेसिडेंट से तो हम बात नहीं करेंगे, यूएस गवर्नमेंट से हो सकता है कि ठीक है हम बाद में बातचीत करके सोल्यूशन निकाल देंगे, ठीक है हम लोग अपने तेल का आउटपुट थोड़ा बहुत इंक्रीज करते हैं, चाइना, इंडिया, वेरियस और कंट्रीज को और ज़रा हम ऑयल सप्लाई करेंगे ताकि ओवरऑल मार्केट में तेल के दाम कम हो जाए। और उसका इम्पैक्ट हुआ भी है। जैसे यूएई ने अनाउंसमेंट करी कि ये लोग ज़्यादा ऑयल अब मार्केट में बेचेंगे तो तेल के दाम 120 डॉलर पर बैरल से 109 डॉलर पर बैरल के आसपास भी आ गए हैं। मगर फ्रस्ट्रेशन यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और Saudi Arabia में आज के समय ये है कि ये इनिशियली ओपेक का प्लान नहीं था। जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं इनके कार्टेल ने डिसाइड ये किया था मिलकर, इसमें वेनेजुएला भी शामिल है, इसमें कई और देश शामिल है। इवन रशिया को आप अगर देखो तो ओपेक प्लस के अंडर इन्होंने Saudi Arabia और यूएई से समझौता ये किया था कि सब देश मिलकर ऑयल की आउटपुट कम रखेंगे ताकि ऑयल के दाम ज़रूरत से ज़्यादा कम ना हो जाएं। तो Saudi Arabia और यूएई को अब ये लग रहा है कि यूएसए के प्रेशर में आके इनको ओपेक कंट्रीज से किया हुआ जो वादा था, जो वहां पे कमिटमेंट थी, उसको ही चेंज करना पड़ेगा। और रीज़न क्या है? रीज़न यही है कि जो बाइडन ने इतने जो हैवी सैंक्शन इंपोज कर दिए हैं रशिया पर, इसका इंपैक्ट अब पूरी दुनिया महसूस करेगी। एक डर देखिए Saudi Arabia और यूएई को यह भी है कि अभी के लिए तो तेल के दाम कंट्रोल में कर लिए, मगर कब तक Saudi Arabia और यूएई प्रोडक्शन बढ़ाकर ईरान, वेनेजुएला, रशिया, इन सब कंट्रीज का जो अभाव है वर्ल्ड ऑयल मार्केट में, इसको पूरा करेंगे। This remains a huge concern. और इस सब के बियॉन्ड यमन का भी इशू यहाँ पर एग्जिस्ट करता है। Saudi Arabia ये चाहता है कि यमन में आज के समय जो गृह युद्ध चल रहा है वहां पर यूएस Saudi Arabia यूएई को सपोर्ट करे, जबकि जो बाइडन की पॉलिसी ये रही है कि इन्होंने कुर्सी संभालते ही सबसे पहले तो ये अनाउंस कर दिया कि यूएसए Saudi Arabia और यूएई की हेल्प नहीं करेगा यमन गृह युद्ध में। अब यमन में जो सिविल वॉर चल रही है, मैं आपको ये बता दूं, इसमें यूएन ने कैलकुलेशन करी है रिसेंटली कि 2030 तक ना 13 लाख लोग मारे जाएंगे, 1.3 मिलियन। अब ये अलग बात है कि दुनिया का फोकस आज के समय कंप्लीटली यूक्रेन पे है। रिसेंटली यूके के जो एक प्रिंस हैं, प्रिंस विलियम्स, इन्होंने भी ये कह दिया कि देखिए जो जंग होती है इस टाइप की हालत है, रेफ्यूजीज भाग रहे हैं, ये यूजुअली तो अफ्रीका में होता था और जो गरीब कंट्रीज हैं वहाँ पे होता था, मगर यूक्रेन में आज के समय ये सब प्रॉब्लम देखकर ये काफ़ी हद तक शॉक फील कर रहे हैं। तो देखिए ये दुनिया की रियलिटी है कि यमन में जो हुआ है इसको दुनिया ने काफ़ी हद तक इग्नोर ही कर दिया है। यूएसए को यमन की वॉर में इन्वॉल्व रहना चाहिए था। एक बार को ये भी कोशिश कर लेते कि पीस अभी के लिए हो जाए हूती रिबेल्स और यमन की बाकी अथॉरिटीज़ के बीच में, ताकि Saudi Arabia और यूएई भी थ्रेटन ना फील करे अपनी सिक्योरिटी को लेकर। तो यूएसए एक तरफ तो Saudi Arabia यूएई की हेल्प कर नहीं रहा, फिर यहाँ पर ये लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि ओपेक कंट्रीज के अगेंस्ट जाएंगे ये सब देश। तो इसलिए आज के समय आप देख रहे हैं कि मोहम्मद बिन सलमान और uae की एक जेन्युइन फ्रस्ट्रेशन है जो बाइडन के प्रति। यूएसए को आज भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट देश मानते हैं, यूएसए इनके मेजोरिटी वेपन्स आते हैं। और तरीके से भी आप अगर देखो तो रिसेंटली यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने एक नया क्वाड फॉर्म कर दिया था जहां पर us है, इसराइल है, इंडिया है और uae है ही। तो इससे आप इमेजिन कर सकते हैं कि uae के लिए भी कितना एक बड़ा निर्णय रहा होगा कि जो बाइडन की कॉलम नहीं उठाएंगे, एक मैसेज सेंड करते हैं यूएसए को कि this is what we think about your president, क्योंकि आपके प्रेसिडेंट की जो विदेश नीति है, चाहे इनके पास एक्सपीरियंस वाला का हो, वाइस प्रेसिडेंट रहे आठ साल के लिए बराक ओबामा के अंडर, फिर प्रेसिडेंट बने, उससे पहले भी us में कई कांग्रेशनल कमेटीज के ये पार्ट रहे हैं, मगर आपके सामने हैं। परहैप्स फॉरेन पॉलिसी के मामले में इनसे ज़्यादा डिजास्ट्रस नीति किसी भी us प्रेसिडेंट की नहीं थी। डोनाल्ड ट्रंप आज के समय बिल्कुल ठीक कहते हैं कि उनके टेन्योर में ना रशिया ने यूक्रेन पे अटैक किया था, ना ताइवान का जरा कोई इशू खड़ा हुआ था, ना यूएसए ने कोई नई जंग स्टार्ट करी थी। The world was very much under peace. मगर जो बाइडन की नीति आज के समय ये है कि ये लगातार रशिया को फिर एक कॉर्नर में पुश कर रहे हैं जहां पर व्लादिमीर पुतिन के पास ज्यादा ऑप्शंस होगी नहीं। और मैं आपको यही बता दूं कि जो जो बाइडन के सैंक्शंस हैं ऑन रशिया, इसकी वजह से मोस्ट प्रोबेबली रशिया बहुत ही जल्द ये जंग भी रोकने नहीं वाला। मगर एक एस्पेक्ट है जहां पर जो बाइडन अभी भी काम करके अपनी फॉरेन पॉलिसी इंप्रूव कर सकते हैं, वो है ईरान न्यूक्लियर डील। अगर ईरान से अभी भी ये एक न्यूक्लियर डील कर लेते हैं और ईरान का तेल इंटरनेशनल मार्केट में आ जाता है, तो बहुत से जो इनके पुराने पाप है धुल जाएंगे और दुनिया में काफी हद तक स्टेबिलिटी वापस आ जाएगी। जो तेल के दाम है हो सकता है कि उस केस में डेढ़ सौ या फिर दो सौ डॉलर के आसपास भी ना पहुंचे। But it remains to be seen कि ये ईरान न्यूक्लियर डील को क्रैक कर पाते हैं या फिर नहीं। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ कि यमन एक सिंगल कंट्री कब बना था। देखिए इंटरेस्टिंग बात यह है कि यमन एक टाइम पर डिवाइडेड था नॉर्थ यमन और साउथ यमन में। नॉर्थ यमन और south Yemen as countries exist करते थे अंटिल 1990, जब इनकी यूनिफिकेशन हुई। यमन की यूनिफिकेशन भी अपने आप में एक बहुत ही बड़ा जियोपॉलिटिकल इवेंट था, मगर सैडली ये कंट्री कभी इंटरनली यूनिफाई नहीं हो पाया। तो हमारा सही आंसर यहाँ पे हो गया option C, 1990 is the right answer. और फाइनली आप मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी, एसएससी, बैंक, सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में चूज करो अपना exam of your choice. For example आप प्रिपेयर कर रहे हैं let's say for bank exam, click करिए बैंक के लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे the course of your choice. Click करना यहाँ पे आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे और आइकॉनिक पैकेज यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लाइव, अ, डाउट सॉल्विंग सेशन भी मिलेंगे। और अभी आज के समय एक ऑफर भी चल रहा है कि अगर आप 12 महीने का कोर्स परचेज करते हैं तो 2 महीने एक्स्ट्रा आपको फ्री मिलेंगे। अगर आप 24 महीने का कोर्स परचेज करते हैं तो 4 महीने आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो 24 महीने का कोर्स आपका बन जाएगा 28 महीने का, और ये कोर्स आपको कॉस्ट करेगा for just 390 rupees per month. मगर ये पे करने की भी आवश्यकता नहीं है। यूज़ करिए यहाँ पे promo code PD10 and the prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you.